Hello Friends, कैसे हो? आज हमने बनाई है balushahi, एकदम हलवाई स्टाइल में बनाई है और बहुत ही जूसी हमारी ये balushahi बनकर तैयार हुई है। ये देखिए कितना मतलब अंदर तक चाशनी चली गई है इसमें। इस तरह से आप भी बना सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा वीडियो आपको पसंद आए एक लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना जिससे कि नोटिफिकेशन। मैंने ले लिया है ढाई सौ ग्राम मैदा, छान लिया था मैंने इसको, छान ज़रूर लें जिससे कि इसमें एयर बढ़ जाए। कप से नापोगे तो ये दो कप मैदा है। मेजरमेंट के लिए आप कोई भी कप कटोरी जो भी आपके घर में अवेलेबल हो वो ले सकते हो। वन पिंच डाल देंगे इसमें नमक, ज़्यादा नहीं डालना है, वन पिंच ही डालना है बस खाली। वन टेबल स्पून लेंगे बेकिंग पाउडर। इस तरह की स्पून फ्रेंड्स हर किसी के घर में अवेलेबल नहीं होती है, तो मैं आपको ये जो स्टील वाली स्पून है इसमें नाप करके बता रही हूँ, मेजर करके बता रही हूँ। तो ये देखिए वन टेबल स्पून ही होता है ये। तो अगर आपके पास ये मेजर वाली स्पून नहीं है तो जो घर में नॉर्मल स्पून होती है ना उनसे भी आप मेजर कर सकते हो। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे, अच्छे से मिला लेना है जिससे कि इसमें अच्छे से जो बेकिंग पाउडर है मिल जाए। अब हम लेंगे हाफ कप घी। घी में ही बनाए फ्रेंड्स, क्यों घी से बनाओगे ना तो ज़्यादा अच्छी बनेगी, रिफाइंड ऑयल से नहीं बनेगी ये। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए ये मैं अच्छे से मिला रही हूँ इसे। अगर इस तरह से आप मुट्ठी बांधोगे ना तो ये देखिए लड्डू सा बन जाएगा हल्का सा। तो इसका मतलब हमारा जो मोयन है वो एकदम परफेक्ट है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका आटा लगा लेंगे। बस हमें इसको इकट्ठा करना है, गूंथना नहीं है आटे को, मसलना नहीं है, बस इकट्ठा ही करना है हमें इसको। सॉफ्ट आटा लगाएंगे हम इसका, सख्त नहीं लगाना है, सॉफ्ट लगाना है, एकदम सॉफ्ट होना चाहिए। तो ये देखिए मैं पूरा आटा है इसको इकट्ठा कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने जो आटा है पूरा इकट्ठा कर लिया है, मसलना बिल्कुल नहीं है, बस इकट्ठा करके अब मैं इसको हाफ आवर के लिए रख दूँगी। इसको ढक देना है, चाहे हो तो आप गीले कपड़े से भी ढक सकते हो, नहीं तो कोई प्लेट थाली से भी ढक सकते हो इसे। तो ये देखिए मैं इसको ढककर हाफ आवर के लिए रख रही हूँ। जब तक ये सेट हो रहा है तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। ये मैंने लिया है दो कटोरी चीनी, वेट से नापोगे चार सौ ग्राम चीनी है। दो दो कटोरी चीनी थी तो एक कटोरी हम इसमें पानी डाल देंगे। आप कभी भी जब चाशनी बनाएं तो जो हमने चीनी ली है उसका हाफ हमको पानी लेना होता है।
इसको हमें तार से थोड़ी सी कम, एक तार से थोड़ी सी कम चाशनी बनानी है, क्योंकि जब तक ये ठंडी होगी ना तब तक ये एक तार की बन जाएगी चाशनी। तो ये देखिए, ये हमारी चाशनी है, ये बन चुकी है। मैं आपको थोड़ा दिखा देती हूँ कि आपको कैसे देखना है। फ्लेम स्लो कर ले पहले, क्योंकि अगर फ्लेम हाई रही ना तो फिर आपकी चाशनी का आपको पता नहीं चलेगा। जब तक आप चेक करोगे तब तक आपकी चाशनी वो ख़राब हो जाएगी। तो ये देखिए, थोड़ा ठंडा हो जाए चम्मच तो उससे गिराओगे ना ड्रॉप तो वो आसानी से गिरेगी नहीं। ये देखिए, इसका मतलब हमारी चाशनी है ये बन चुकी है। ये देखिए, थोड़ी चिप चिप सी, हल्का सा तार आएगा, हल्का सा बिल्कुल। जब तक ये ठंडी होगी ना तब तक एक तार की चाशनी बन जाएगी ये, और इतना ही हमको चाहिए ये, क्योंकि अगर आप एक तार की चाशनी बनाकर फिर इसको फ्लेम ऑफ करोगे ना तो तब तक ये दो तार की चाशनी बन जाएगी और फिर जो हमने balushahi बनाई है उसके ऊपर क्रिस्टल आ जाएंगे तो वो अच्छे नहीं लगेंगे। ये मैंने डाल दिया है फूड कलर, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। ये मैंने दो से तीन आ, हरी इलायची ले ली है और इसको कूट कर इसमें डाल दिया है। इसकी जगह पर आप केसर भी ले सकते हो, फूड कलर की जगह पर केसर भी डाल सकते हो। अब हम चाशनी को अलग रख देंगे, आटे को देख लेंगे। ये मुझे ट्वेंटी फाइव हो चुके हैं तो मैं इसको देख लूँगी। क्या है, इसको मसलना नहीं है, बस इसमें से हमको लड्डू तोड़ने हैं, लोई तोड़नी है। ये देखिए, मैं आपको थोड़ा सा दिखा रही हूँ। ये देखिए, जाली आ गई है ना इसमें, कितना अच्छे से हमारा आटा लग के तैयार हुआ है। अब हमें इसको मसलना मसलना कुछ नहीं है, बस ऐसे ही रख देना है और इसमें से लोइयाँ तोड़ लेना है। एक रोटी के बराबर हमको लोई तोड़नी है, इतनी बड़ी ही balushahi बनानी है हमें। तो ये देखिए, ऐसे दोनों हाथों में लेके और गोल गोल करके इस तरह से हल्का सा दबा दें। ये देखिए इस तरह से। अब चाहो तो आप पेन से भी होल कर सकते हो, या फिर जो बेलन होता है ना, तो पतले वाले बेलन होते हैं उससे भी कर सकते हो, या फिर उंगली से भी कर सकते हो। जो भी आपको मेथड इजी लगे उस हिसाब से आप कर लीजिएगा। ये देखिए, ये हमको पूरा होल करना है, आर पार होल करना है ये। ये देखिए, इस तरह से उंगली से भी कर सकते हो। एक और balushahi दिखा देती हूँ मैं आपको, जिसे आपको बनाने में इजी रहे थोड़ा। तो ये देखिए, इस तरह से लोई ले लेंगे और इसको राउंड राउंड घुमाएंगे इस तरह से। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा क्रैक दिख रहा है तो क्रैक की जगह को बीच में ले लीजिएगा इस तरह से, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया ना ऐसे। और फिर हल्का सा ऐसे राउंड राउंड घुमाते हुए और फिर हल्का दोनों हाथों के बीच में हल्का सा प्रेस कर दीजिए और होल कर दीजिएगा। ये देखिए, इसी तरह से मैं सारी balushahi है वो बना लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने सारी balushahi है वो बना ली है। ये ले लिया हमने कढ़ाई, इसमें ऑयल डाल दिया है, रिफाइंड ऑयल है, और इसको हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है। ये देखिए मैंने एक गोली डाल के देखी है तो ये मतलब ऊपर उठ के नहीं आई है, वो नीचे बैठी हुई है, लेकिन हल्का गर्म हो गया, गुनगुना हो गया है ऑयल। बस इसी जगह इसी टाइम पर हमको इसमें balushahi डाल देनी है। फ्लेम स्लो रखनी है, क्योंकि ये हाई फ्लेम पर नहीं पकाई जाएगी, स्लो फ्लेम पे ही पकेगी ना, तभी हमारी ये अच्छी बन के तैयार होगी। तो ये देखिए मैंने सारी balushahi है वो डाल दी हैं। अब हमें इनको बिल्कुल छेड़ना नहीं है, कोई चम्मच वम्मच कुछ नहीं चलाना है। हमको वेट करना है कि जब ये ऊपर आ जाएंगी तब हम इनको देखेंगे। तो ये देखिए धीरे धीरे उठकर ऊपर आ रही है और साइज में भी ये डबल हो जाएगी। ये देखिए डबल हो गई और ऊपर उठ के आ गई है, जबकि अभी ये फ्लेम स्लो है, हमने हाई नहीं की है। अब हम क्या करेंगे, बीच बीच में हमको कुछ सेकंड के लिए फ्लेम है वो थोड़ी मीडियम टू हाई करनी है। कुछ सेकंड के लिए करनी है, ज़्यादा नहीं करनी है। पच्चीस तीस सेकंड के लिए थोड़ी सी हाई करनी है, फिर स्लो कर देनी है। इस तरह से आपको बीच बीच में कुछ टाइम बाद इस तरह से आपको करते रहना है। आप चाहो तो ऐसे स्पून से ऊपर से भी डाल सकते हो थोड़ा थोड़ा ऑयल, तो दोनों तरफ से पकती रहेगी। लेकिन अभी हमें इसमें करिचली वगैरह चम्मच वगैरह कुछ चलाना नहीं है, क्योंकि अभी ये टूट सकती है। जब ये नीचे से पक जाएगी ना, उसके बाद हम इसमें करिचली वगैरह चलाएंगे। तो ये देखिए अब ये हमारी balushahi है, ये एक तरफ से पक चुकी है और इसको हम पलट देंगे। ये देखिए इस तरह से आराम से पलट लीजिए, इस तरह से। इस तरह से मैं सारी balushahi है उनको पलट लूँगी। अब मैंने ये फ्लेम है थोड़ी सी मीडियम कर दी है और अब हम इनको चलाते रहेंगे, बीच बीच में चलाते रहिएगा, जिससे कि ये सब जगह से चारों ओर से अच्छे से सिके, कोई भी जगह ऐसी ना छूटे, क्योंकि जब इसको चलाते रहोगे ना तो अच्छे से सिक जाएगी, नहीं तो फिर आप चलाओगे नहीं ना तो एक तरफ से अच्छे से सिक जाएगी, कहीं से रह जाएगी, कहीं से सिक जाएगी, इस तरह से हो जाएगी। तो ये देखिए इसको हम इस तरह से ही सेकेंगे। हाई फ्लेम पर बिल्कुल नहीं सेकें फ्रेंड्स, क्यों हाई फ्लेम पे सेकोगे ना तो ये बाहर से सिक जाएगी और अंदर से ये कच्ची रह जाएगी। अब ये देखिए धीरे धीरे ये पक रही है। ये देखिए ये हमारी balushahi अब बनकर तैयार हो गई है। अब हम इनको निकाल लेंगे और चाशनी में डाल देंगे। चाशनी गुनगुनी होनी चाहिए, क्योंकि ठंडी होगी ना तो फिर ये balushahi नहीं पी पाएगी, ये चाशनी एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी। तो ये देखिए मैं ये सारी balushahi निकाल के इसमें डाल दूंगी। गरम गरम ही डालनी है।
ये देखिए, मैंने सारी जो balushahi है इसमें डाल दी है और आपको दिख रहा होगा बबल्स आ रहे हैं। इसका मतलब जो ये balushahi है ना, ये चाशनी एब्जॉर्ब कर रही है, सोख रही है चाशनी को। ये देखिए, अब हम इसको दो से तीन मिनट के लिए एक तरफ से ऐसे ही रहने देंगे चाशनी में। जब तक ये चाशनी पी रही है तब तक हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेते हैं। दूसरा बैच के लिए क्या करोगे, फ्लेम ऑफ कर दोगे और फिर ये balushahi डालनी है और फिर प्रोसेस वही होगा, कभी स्लो कर देनी है, कभी हाई कर देनी है। इस तरह से आपको ये पकानी है। तो ये देखिए, मैंने balushahi सब डाल दी थी उसमें। अब हम क्या करेंगे, स्पून की सहायता से थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर और डाल देंगे, जिससे कि थोड़ा जल्दी पी, पी ले ये balushahi. ये देखिए, मैं स्पून से ऊपर से भी डाल रही हूँ। अब ये दो से तीन मिनट हो चुके हैं। तो ये देखिए, अब मैं इनको पलट लूँगी एक तरफ से। दो से तीन मिनट एक तरफ रखना है, फिर दो से तीन मिनट दूसरी तरफ से रखना है। पाँच से छः मिनट आपको चाशनी में ये रखना है। तो ये देखिए, मैंने, मैं इनको पलट रही हूँ इसमें। और इनको फ्रेंड्स आप स्टोर करके भी रख सकते हो, वन मंथ तक आप आराम से खा सकते हो। जब ये ठंडी हो जाए तो कोई कंटेनर में भर के रख दीजिएगा और जब भी मीठा खाने का मन हो तभी निकालिए और खाइए। तो ये देखिए, ये हमारी चाशनी इसने पी ली है। अब हम इनको निकाल लेंगे। है ना इजी रेसिपी। हाँ, टाइम ज़रूर फ्रेंड्स थोड़ा ज़्यादा लगेगा क्योंकि हम इनको पूरा स्लो फ्लेम पर पका रहे हैं, तो इसलिए टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन ज़्यादा तामझाम नहीं है, बहुत ही इजी रेसिपी है, आप आराम से बना सकते हो इसे। तो ये देखिए, ये हमारी balushahi बनकर तैयार हो गई। एक तोड़ के और दिखा देती हूँ मैं आपको। ये देखिए, अंदर तक जूस गया ना, दिख रहा है ना, एक एक परत में जूस गया है। कितनी जूसी दिख रही है हमारी ये balushahi, लग रही है ना बिल्कुल बाजार जैसी balushahi. तो ये देखिए, ये हमारी balushahi बनकर तैयार हो गई है। अब आप कभी भी बना सकते हो, जब भी आपका मन हो बनाइए। ये देखिए, मैं आपको एक नज़दीक से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, लेयर दिख रही है ना, कितनी अच्छी लेयर आई है इसमें। ये देखिए, अगर आप इस मेथड से balushahi बनाओगे ना तो एक बार में ही आपकी balushahi एकदम परफेक्ट बनेगी और बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बनेगी। और जिस किसी को भी आप खिलाने के लिए दोगे ना, वो ही वो आपकी तारीफ़ करे बगैर नहीं जाएगा। इतनी ज़बरदस्त आपकी ये balushahi बनकर तैयार होगी। मैं थोड़ा सा डेकोरेट कर रही हूँ, ये टोटली ऑप्शनल है, चाहो तो आप कर सकते हो, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। तो ये देखिए, देखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में इससे कई गुना टेस्टी है। अब आप कभी भी बना सकते हो, जब भी मीठा खाने का मन हो तभी बनाइए। तो ये देखिए, हमारी ये balushahi बनकर तैयार हो गई है, बिल्कुल हलवाई स्टाइल में। कोई भी फेस्टिवल हो आप बना सकते हो।
तो फ्रेंड्स, हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।